इंजीनियर कंप्लीटली एलिजिबल हैं। डायरेक्ट इंटरव्यू है, सैलरी आपको 18,000 प्लस HRA मिल जाएगा। फ्रेशर कंप्लीटली एलिजिबल है, कोई भी एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया है, ना तो कोई एग्जाम है ना कोई फीस है। इसके लिए आप लोग ऑल ओवर इंडिया कहीं से भी अप्लाई कर सकते हैं। तो एक बहुत अच्छी जॉब है, बहुत बहुत अच्छी पोस्ट है। जो लोग इस पोस्ट के लिए इंटरेस्टेड हैं इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। इसका proper eligibility criteria, selection procedure, form को भरना कैसे है, इसकी लास्ट डेट, इसकी सारी जानकारी मैं आपको अपने इस वीडियो में देने वाला हूँ। So friends, welcome to my channel civil engineering destination. For regular job updates चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं और आप हमें सारे ही सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे फॉलो कर सकते हैं। लिंक आपको सबका सीधा डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स, अगर आप लोग एक civil engineer हैं और अगर आप अपने अगर आप लोग जॉब ढूंढ रहे हैं, अगर आप लोग फ्रेशर हैं, तो कोई भी कंपनी आपको भला क्यों हायर करती है या फिर किसी भी कंपनी में आखिर हायरिंग का पूरा सिस्टम क्या होता है। तो देखिए, जब भी किसी भी कंपनी को वो काम करवाना होता है जो उसे खुद नहीं आता होता है या फिर जिस काम के लिए उसके पास बंदे कम पड़ जाते हैं, तो उस पर्पस के लिए वो नए पर्सन्स को रिक्रूट करती है। कोई भी कंपनी चाहती है कि आपको एग्जीक्यूशन आता हो, आपके क्लाइंट, कॉन्ट्रैक्टर, इवन लेबर से भी अच्छे कॉन्टैक्ट्स हो, जिसे हम लोग कहते हैं आपका गुड गुड कम्युनिकेशन स्किल हो, एफिशिएंट वर्क हो, आपका साइट की प्रॉपर जानकारी हो, इसी के अलावा जो वर्क ऑर्डर होता है उसकी जानकारी हो, एक्यूरेट क्वांटिटी और एमबी और इसी के अलावा परचेजिंग की थोड़ी बहुत जानकारी आपके पास होनी चाहिए। अगर आप में ये सारे स्किल्स हैं तो कहीं ना कहीं आप एक बेटर कैंडिडेट होते हैं हायरिंग के लिए और कोई भी कंपनी आपको रिक्रूट करने रिक्रूट करना ज़रूर चाहेगी। और अगर आपको ये सारे स्किल्स सीखने हैं तो सिविल गुरुजी आपके लिए यहाँ पे ऑफलाइन ट्रेनिंग प्रोग्राम ला रहा है, जहाँ पे प्रॉपर आपको साइट पे लेके जाया जाता है, प्रॉपर आपको सेफ्टी वेस्ट, सेफ्टी हेलमेट दिया जाता है और आपको हर एक चीज़ सिखाया जाता है। For example centre line mark करना, ब्रिक वर्क निकालना, लेआउट निकालना, township surveying, level check, level transfer, BBS, site work execution, checklist, estimation, QS, R A bill, हर चीज़ की आपको जानकारी यहाँ पे दी जाती है। R A bill running account bill होता है हमारा, ठीक है। कोई भी जब हमारा प्रोजेक्ट चल रहा होता है तो उसके दौरान उसकी जो भी बिलिंग होती है वो आती है आर ए बिल में, यानी कि रनिंग अकाउंट बिल, यानी कि वो जो प्रोजेक्ट है अभी रनिंग में है, अभी चल रहा है वो काम, ठीक है। तो ये होता है आर ए बिल। और जब हमारा कोई भी काम खत्म हो जाता है तो उसका बिल क्लोज हो जाता है कि अब मान लो ये जो हमारा प्रो प्रोजेक्ट है सौ करोड़ का है तो आपको उतना ही पैसा मिल चुका है, इसके बाद आपको कोई भी रुपया नहीं मिलेगा। तो ये आपका आर ए बिल बंद हो जाता है, जिसे हम कहते हैं जो आपका प्रोजेक्ट है वो कंप्लीट हो गया है, इसकी बिलिंग फाइनल हो गई है। तो ये हमारा होता है बेसिकली आर ए बिल, ठीक है। बात समझ में आ गई होगी। और यही सब जानकारी सीखने के लिए आपको आ, सिविल गुरुजी के ऑफलाइन ट्रेनिंग प्रोग्राम्स हैं, दिल्ली, भोपाल, लखनऊ, मथुरा, पटना, यहाँ पे आप लोग जाके सीख सकते हो। फर्स्ट टू लेके सिक्सटीन ऑफ एवरी मंथ ये यहाँ पे चलता है।
फर्स्ट अप्रैल से यहाँ पे नए बैच स्टार्ट हो रहे हैं। सबसे अच्छी बात यह है कि यहाँ पे फोर्टी परसेंट फीस अभी आपको देनी है और बाकी की सिक्सटी परसेंट आप जब आपका प्लेसमेंट हो जाएगा तो प्लेसमेंट होने के बाद आप लोग देख सकते हो। यहाँ पे आपको थ्री मंथ की प्रैक्टिकल ट्रेनिंग मिल जाता है, डेली प्रेजेंटेशन मिल जाता है, साइट विजिट मिल जाता है, job assistance through job Buildo, sixty percent fees after placement, ये सब की फैसिलिटीज़ आपको यहाँ पे मिल जाती हैं। इसी के अलावा जब आप ये ट्रेनिंग प्रोग्राम कंप्लीट कर लेते हो तो आपको इसका ऑथराइज ट्रेनिंग प्रोग्राम भी मिल जाता है, इसका एक सर्टिफिकेट मिल जाता मिल जाता है जिसे आप लोग अपनी सीवी में यूज़ कर सकते हैं। तो जो लोग चाहते हैं यहाँ पे ज़रूर एनरोल कर ले, बाकी इसकी सारी जानकारी आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगी। बात कर लेते हैं recruitment के बारे में। So this is coming from NIT Silchar, Assam में है, बहुत ही बड़ी और फेमस इंस्टीट्यूट है। यहाँ पे इसे अक्सर recruitment आता रहता है। यहाँ पे इसे कॉन्ट्रैक्चुअल पोस्ट निकल के आ रही है, साइंटिफिक एडमिनिस्ट्रेट एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट की पोस्ट है, स्लैश फील्ड ऑपरेटर की पोस्ट है। ये पोस्ट आपकी पहले एक साल की रहेगी, जिसे बढ़ा के तीन साल तक का कर दिया जाएगा। नंबर ऑफ पोस्टें फोर निकल के आ रही हैं। असेंशियल क्वालिफिकेशन, अगर आपने B E B tech in civil engineering कर रखा है तो यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। इसी के अलावा यहाँ पे फिर बॉटनी वालों के लिए पोस्ट है, फिर बी कॉम वालों के लिए है, फिर यहाँ पे मैकेनिकल वालों के लिए पोस्ट है। अगर आपने B B tech in mechanical engineering कर रखा है तो आप लोग यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। एक्सपीरियंस डिजायरेबल में है, अगर है तो अच्छी बात है, नहीं है तब भी अप्लाई कर सकते हैं। अगर रेन वाटर हार्वेस्टिंग में, हार्वेस्टिंग सिस्टम में, अंडरग्राउंड रिचार्ज में एक्सपीरियंस है या फिर अगर थोड़ी बहुत नॉलेज है तो आप लोग यहाँ पे जा सकते हैं। सेम मैकेनिकल वाला भी अपना यहाँ पे देख पा रहे होंगे। थोड़ा बहुत कैड कैम की जानकारी भी होनी चाहिए। सैलरी 18,000 मिल जाएगी। इसी के अलावा जो HRA होता है, हाउस रेंट अलाउंस, ये आपको अलग से मिल जाएगा as per company norms. Last date इसकी 24 मार्च 2022 रखी गई, इससे पहले यहाँ पे आपको अप्लाई कर देना है। फॉर्म को भरना कैसे है, तो इसका एक सीवी है, इसका एक, एक ऑफलाइन फॉर्म है, ठीक है, ये आप लोग देख पा रहे हो। इसका आपको प्रिंट आउट लेना है, प्रिंट आउट लेने वाले इसको भरना है, भरने के बाद इसमें अपने सारे डॉक्यूमेंट्स अटैच करने हैं, इसको स्कैन करना है और आपको इस मेल आईडी पे भेज देना है। और जो भी आपका पोस्ट रहेगा उसका टाइटल रहेगा application for the post of JRF under DST project, ठीक है, ये आपका रहने वाला है और ये आपको 24 मार्च 2022 तक भेज देना है। यहाँ पे आपको शॉर्टलिस्ट किया जाएगा और यहाँ पे आपका फिर इंटरव्यू शेड्यूल हो जाएगा। इंटरव्यू ऑनलाइन होगा या ऑफलाइन होगा ये चीज़ क्लियर नहीं है। इंटरव्यू कब होगा, कहाँ होगा, ये चीज़ भी क्लियर नहीं है। अगर आप लोग शॉर्टलिस्ट हो गए तो आपको यहाँ पे पता चल जाएगा, ठीक है। इसी के अलावा इसका ये फॉर्म है, आप लोग फॉर्मेट देख सकते हो। इसका प्रिंट आउट लेना है, भरना है, स्कैन करना है, अपने फ़ोटो का यहाँ पे चिपकानी है जो आपका आपकी फो, फो, फोटोग्राफ होती है, ठीक है, और आपको भेज देना जैसे मैंने आपको समझाया है। बाकी अगेन इसकी सारी जानकारी आपको हमारी वेबसाइट पे मिल जाएगी, लिंक सीधे आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। तो फिलहाल आज के लिए भी के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आता है चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। So thank you and God bless all of you.